जोते श्रतन केंदर चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय शोता गणों का बहुत बहुत हारदिक स्वागत और अभी नंदन प्रिय साथियों मैं हूँ आचारपंडिस सर्वधनन शर्मा मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भ़रा नमश्कार तो प्रिय साथियों आपके अपने दैनिक राजशिफल के विशह में करेंगे बात और ये चर्चा आरम करने से पहले हमेशा की तरह आज भी आपको पहले पंचांग की ही जानकरी देंगे और ये बताना चाहते हैं कि ये पंचांग और आपका दैनिक राजशिफल ये दोनो दिनांक एक अक्टू यानिके दौज नक्षत्र होगा अश्शुनी योग रहेगा व्यागात करन होगा गर राशी होगी आज मेश और चंद्रमा पूरे दिन मेश राशी में करेंगे संचार राहुकाल की जो समय अवदी है वे शाम 4 बचकर 38 मिनट से लेकर के शाम 6 बचकर 7 मिनट तक रहेगी और अभी जीत मूर्थ की जो शुब समय अवदी है वे पराते 11 बचकर 46 मिनट से लेकर दो पहर 12 बचकर 34 मिनट तक रहेगी इसके अतरिक बुद्ध जो है वो कन्याम राशी में प्रिवेश करेंगे अपनी स्वयम की राशी में मूलतरकोन राशी जो उनकी अपनी उच्छ राशी भी है उसमें वो उनका प्रिवेश होगा रात 3 के 8 बचकर 35 मिनट और शुक्र जो घ्रह हैं वो भी अपना राशी पर चांग के विशम है अब हम करेंगे चर्चा आपके साथ अपकन राशी फल के विशह में और यह बताना चाहिएंगे कि यह जो देनिक राशी फल आपका पूरर्य रूप से ग्रह गोचर की वरत्मान सित्वाधि पर आधारित है तो साथियों आगे की जो चर्चा है एसराश का सामना करना पड़ सकता है जिसके कारण से आप थोड़ा सा जुंजलाहट और बेचैनी महसूस कर सकते हैं रात के समय आप आज आपको धन लाव होने की भी संभावना दिख्ष रही है यानि के दिन के उत्रार्द में जाकर के क्योंकि आपके द्वारा दिया गया धन आज आ आज के दिन रोमैस को आपको थोड़ा सा भूलना पड़ेगा आज कुछ ऐसा भी दिन रहेगा आपके लिए जब चीज़ें उस सरीके से नहीं चल रही होंगी जैसा कि आप सोचते हैं या जैसा आप चाहते हैं जीवन साथी यह आपको जदा सकता है कि आपके साथ रहने के क्या क्या खमिया जा उसको भूगतना पड़ रहा है आज कोई थोड़ा सा इस प्रकार की बातें भी आपके जीवन साथी के दौरा आपके सामने आ सकती हैं यदि आप से कोई बात करना चाहता है और आपका मूड बात करने का ना हो तो आपको शांती से उसे ये बात समझा देनी चाहिए उपाय आप करें प्रेम जीवन को मधूर बनाना चाहते हैं और अधिक तो उसके लिए अपनी जेव में लगा बरावर एक सुगंदेत रुमाल जरूर रखिए शुबरंग आपके लिए आसमानी और शुबरंग आपके लिए चार विर्शवराशी यानिके ट जिनों में और जिन लोगों ने अतीत में अपना धन कहीं पर निवेश किया हुआ था आज उस धन से लाब होने की अच्छे संकेथ हैं घरे लू कारे थका देने वाला रहेगा और इसलिए मानसिक तनाव की वज़ा भी ये बन सकता है आपके आज के दिन रोमेंस के नजरिय दोने की भी संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता और किसी करीबी और पुराने मित्र से मिलकर आजा अतीत के सुनहरे दिनों में या तो कहा जाए कि वापस जा सकते हैं या उस समय में खो सकते हैं उपाये आप करें खाने में शहद का प्रियोग करना प्रेम संबंदों मे आपके ज़्यादा मिठास गोलेगा शुबरंग आपके लिए संत्री शुबंग कर आपके लिए आज तीन मिथुन राशी यानि के जैमनी साइन तो प्यारे साथियों आप जो हमारे मिथुन राशी के जो तक हैं देखिए अंब अपना जो वक्त हैं बहुत कीमती है आपका वक्त इस समय को आप खाली खाली पुलाव पकाने में वेर्थ ना करें तो ज्यादा त्षा रहा है कि साहर्थक कार्यों में लगाए अपने इस समय को और उसके लिए कुछ अच्छे कार्यों के लिए भी अपनी एनरजी को बचा के रखिएगा और दिन की शुरुआत भले ही अच्छी हो लेकिन शाम के वक्त किसी वज़ा से आपका थोड़ा धन का खर्चा हो सकता है और जिससे आपको थोड़ी बहुत परिश ऐसा करके आप लोगों के बीच प्यार में एजाफा होगा और धरेलू मोर्चों पर बढ़िया खाने और गहरी नींद का पूरा आप लुत ले पाएंगे आज अपने घर की छट पे लेटकर खुले आसमान को अगर आप नहारते हैं तो यह आपको बहुत ही अच्छा मैसू करक राशी यानि के कैंसर साइन प्रियसातियों आप जो करक राशी के हमारे जातक हैं व्यस्ति दिन चर्या के बावदूर्द भी सेहत आपकी ठीक रहेगी लेकिन इसे हमेशा के लिए सच मानने की गलती नहीं करनी चाहिए और अपनी जिंदगी और सेहत का सम्मान जरू कर कुछी लोग ऐसे इंसान के आकशन से बच सकते हैं जिसके पास अपनी प्यारी सी मुस्कान हो जाहिर सी बात है और जब आप लोगों के साथ होंगे तो आपकी महक फूलों की तरह चारों और भी पहलेगी आज के दिन प्यार की कली चटक कर फूल भी बन सकती है और ये ऐसा दिन है साथी जब आप सोयम को समय देने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको अपने लिए समय मिल नहीं पाएगा बढ़िया खाना रोमैनी पल और जीवन साथी का साथ यही कुछ विशेश है आज के दिन जरुष से जादा सोना आपकी उर्जा को खतम करेगा इसलिए पूरे चरित्र भी हमेशा सही रखिएगा जूट कोशिश करें कि ना बोलें और किसी को आपने हरासमेंट भी नहीं करना है किसी को सताना नहीं परिशान नहीं करना और किसी के खिलाफ जूटी गवाई भी कोट वगेरा में जाके ना दें शुब रंग आपके लिए सफेद और प्रियास आज अस्वल हो रहेंगे हाला कि आपको इससे गवराने की तजर्वत नहीं है इस्थिति जल्दी उसमें सुधार भी देशेंगे आप होते हुए बच्चे और परिवार दिन का केंदर बिंदू बने रहेंगे आपके और आपका जो प्रिया है आपसे वादे की लेकिन बावजूत इसके भी आप वो कारे नहीं कर पाएंगे जो आपको करने चाहिए वैवाहिक जीवन में सब कुछ अच्छा महसूस करेंगे आज आप बच्चों के साथ बच्चों के जैसा ही वैवार करना अधिक पसंद करेंगे जिससे आपके बच्चे सारे दिन आप अपसे ही चिपके रहेंगे और आप में उनकी दिल्चस्पी भी रहेगी उपाया आप करें अपने इश्ट देव को पूजा में लाल रंग का सिंदूर अरपेद करने से आपका स्वास्त बहतर रहेगा शुब रंग आपके लिए सलेटी और शुब अंक आपके लिए है जात पाएं खराब हालातों से दूर रहना ही बहतर होता है आज के दिन आप उड़ जासे तो पूरी तरह से लबरेज रहने वाले हैं और ये भी मुंकिन है कि अचानक अंदेखा मुनाफ़ा भी आपको आज प्राप्त हो और ऐसा भी दिन है कि जब कार्या का दवाब थोड करने के लिए आज भी कई बार आप सोचेंगे लेकिन बाकी दिनों की तरह भी आज ये प्लान आपका पूरा नहीं हो पाएगा वैभाइक जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा है अच्छा चलेगा आपकी खूबियां आज लोगों के बीच आपको प्रशंसा का पात्र ब बेचैन बना सकते हैं और अतिरिक धन को रियल इस्टेट में निवेश आप करें और अपनी बातों पर भी थोड़ा नियंतर रखें जो बोलते हैं उसको सोच समझ करके पहले बोलें क्योंकि इसके चलते बड़े बुजुर्ग आहत महसूस कर सकते हैं और बेकार की बातें क करके किसी का समय बरवाद ना करें अपना भी समय खराब ना करें ज्यादा बेहतर रहेगा कि शांत रहें और याद रखिएका कि समझधार कारें कि जरिये ही हम जीवन को एक अर्थ देते हैं उन्हें महसूस करने दें कि आप उनका ख्याल रखते हैं और अपने प्रिया के बदले की भावना से कुछ हांसिल तो नहीं होगा बजाए इसके आपको दिमाग शांत रखना चाहिए और अपने प्रिया को अपने सचे जज़बातों से परिचित कराना चाहिए आज के समय में अपने लिए वक्त निकाल पाना थोड़ा मुश्किल भरा कार्य होता है साथियों लेकिन आज ऐसा दिन रहेगा जब आपके पास अपने लिए समय होगा और आपका जीवन साथी अपने मित्रों में कुछ जादा व्यस्त रह सकता है जिसके चलते आपके उदास होने की भी समभावना से इंकार नहीं किया जा सकता मित्रों के साथ फोन पर गप्शप से बढ़िया और क्या हो सकता है इस से आपकी बोरियत भी दूर होगी उपाये आप करें शिव जी की पूजा करना आपके लिए बहुत उत्तम उपाये रहेगा स्वास सच्छा बना रह प्याम करना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा और जिन व्यापारियों के संबंद विदेशों से हैं या उनका व्यापार विदेश से संबंदित हैं उन्हें आज धनानी होने की संभावना बनी हुई है किरपया स्ध्यान रखिए इसलिए आज के दिन थोड़ा सोच वाले हैं आपको अपने जजबातों पर तो काबू रखने की जरूवत है ही और ऐसा कुछ करने से भी बचना होगा जो मामले को और तूल दे या उसको बिगार दे दिखिए गपाजी गप हैं या अववाओं से दूर रहना अच्छा रहता है क्योंकि कई बार इनी की चीज दिनों में से एक होगा जब घड़ी की सुईयां बहुत दीरे दीरे हिलती हैं ऐसा आप महसूस करेंगे और आप लंबे समय तक बिस्तर पर पड़े रहेंगे या आपके पड़े रहने की इच्छा रह करेंगी लेकिन इसके बाद सुयम को तरहता जावी आप महसूस करेंग और इसकी आपको काफी जरुवत भी है उपाये आप करें शुकरवार को शुरी सूक्त का पाठ करना प्रेम संबंदों के लिए अती शुब उपाये हैं शुबरंग आपके लिए पिलार शुबंग आपके लिए नौग धनुराशी यानि के सैजिटेरियस साइन प्रियसातियों बताना चाहेंगे अपने धनुराशी के जो जातक हैं कि आपका जो हस्मुक किसम का सवभाव है ये दूसरों को अपनी और आकरशित भी करेगा उनको इंप्रेस भी करेगा उनको खुश भी रखेगा और नौकरी प को धन की कमी का एहसास भी होगा आपको बच्चों या खुद से कम अनुभवी लोगों के साथ दहरे से काम लेने की भी जरूरत है आपके प्रिये का मूड ठीक नहीं रहेगा आज इसलिए सोच समझ कर कोई भी कार्रे करें आप और बातों को सही तरीके से समझने का आज पढ़ना मुम्किन है बेवजह की बातों में आप अपना कीमती समय बरबाद ना करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा यही आपके लिए बेहतर रहेगा उपाय आप करें ज्यानी विद्वान और न्याय करता लोगों का संबान जरूर करें ऐसा करेंगे तो आपके आर्थिक दुर्स रहने की पूरी-पूरी संभावना है और अपने अच्छे स्वास्त के रहते आज आप अपने मित्रों के साथ कहीं घूमने का फिरने का सेहर करने का या टूर का या कहीं खेलने का कोई प्लैन बनाएंगे और आज आपको किसी अज्यात सोर्ष से धनका भी प्राप मिक्ता रहेगी शाम डलते डलते कोई अचानक रूमानी जुकाओं आपके दिल और दिमाग पर च्छा सकता है यूँ तो दिन आपका उंदा रहेगा और आज के दिन अपने लिए समय जरूर निकाने और अपनी कमियों और अपनी जो खामिया हैं उन पर भी उनको बिना किसी का साथ पाए भी आज के दिन का आप भर पूर आनंद ले सकते हैं उपाये आप करें गड़ेश जी या विश्नु जी के मंदर में कासे की जोद दान में देने से पारिवारिक जीवन आपका बहतर रहेगा शुब रंग आपके लिए भूरा और शुब अंक आपक कुम राशी यानि के एक्विरियस साइन तो साथियों मुश्किल परिस्टियों का सामना करते समय आपको हिम्मत और मजबूरी मजबूती दिखानी होगी और सकारात्मक रवई है कि माध्धिम से आप आसानी से इन बाधाओं को भी पार कर जाएंगे मनुरंजन और सोंदर्य में इजाफे पर जरूष से ज़्यादा अपना धनकर्च ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए और काम काज में जरूष से ज़्यादा तनाव के चलते परिवारों की जरूरतों और इच्छाओं को आप दर किनार बिलकुल ना करे आज के खूबसुरत दिन में आपके प्रेम संबंदों में आपकी सभी शिकायतें गायव होंगी यानिके दूर होंगी और आप चाहें तो परिशानियों को मुस्करा करके भी दरकिनार कर सकते हैं या उनमें फसकर परिशान भी हो सकते हैं ये भी है दूसरा विकल अब आपको चुनना है क्या करना है चुनाव आप सोयम करें अगर थोड़ी सी कोशिश आपकी योड़ से की जाए तो जीवन साथी के साथ आज का दिन आपकी जिंदगी का सबसे रोमानी दिन भी कहा जा सकता है आपके दोस्ट आपके कार्रे नहीं आते आपके काम नहीं करते मतलब यह शकायद आपको एक तरीके से आज ज्यादा होसकी है कि आपके जो मित्र हैं वो आपके कार्रे इनी के आपके काम नहीं आते हैं उपाये आप करें पीपल के वरक्ष को केसर के तिलक लगा करके पीले कच्छे धागे से बांदने से पारिवारिक जीवन में आपके खुशाली आएगी शुबरंग आपके लिए ग्रेश प्रियसातियों आज आपके पास काफी परियापत मात्रा में उड़ जा रहेगी, आप अपने आपको काफी उड़ जावान महसूस करेंगे, लेकिन कार्य का जो बोज है वो आपकी थोड़ा इर्रिटेशन को बढ़ा सकता है, और आज आपको किसी अग्याद सोर्स से इंकम हो सकती है धन की, और आज आप उस धन का प्राप्त होने के कारण अपनी कुछ जो प्रॉब्लम से उनको सॉल्व कर पाएंगे आर्थिक तोर पे, और कोई मित्र आपका अपनी निजी समस्याओं के समाधान के लिए आपके पास आ सकता है आपसे आपका मश्वरा मांगने, और आएगा, और जीवन की उल्जनों का हल आपको खुड ढूंडने की जरूरत रहेगी, क्योंकि लोग आपको बस सला दे सकते हैं, इसके अदिरिक और कुछ नहीं, उपाये आप करें, जीव सेवा ही, इश्वर सेवा होती है साथियों, और आज किसी अपाहिच, व्यक्ति की म मेरे प्रिये साथियों ये था आप सभी बारे राशियों के जो जातक हैं, मेश से लेकर मीन तक उनका देनिक राशी वन, दुनांग एक अक्टूवन, सन दोहजार तेइस दिन रवी वार, विक्रम समबत, दोहजार अस्वी का, इसके माध्यम से हमने आप सभी को ये बताने होगा विरामा, और अपने आप सभी प्रियमित्रों से लेनी होगी इजाज़त, तो इसी के साथ आप सभी का सेहर दे, बहुत बहुत धन्यवाद, जै मातादी